फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ एक और नई वीडियो में। तो आज हम सीखने वाले हैं त्रिकोणमिति class 10th का एक सिद्ध करने वाला प्रश्न, क्योंकि 5 नंबर का क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो आपको इस तरह से इस तरह के प्रश्नों को अभी से तैयार कर लेना चाहिए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम बहुत ही नज़दीक है और आपको अगर अच्छे नंबर लाना है तो इस तरह के प्रश्नों को आपको अच्छे से तैयार करना होगा। तो प्रश्न क्या है, सिद्ध कीजिए कोस ए बटे one plus sine A plus one plus sine A बटे कोस ए बराबर टू सेक ए। ये प्रश्नावली 8.4 का जो पांचवे का दूसरा प्रश्न है, ठीक है। तो अब इसमें है कोस ए बटे वन प्लस साइन ए और वन प्लस साइन ए बटे कोस ए, ये अपोजिट है एक दूसरे के, और इसके बराबर में हमें सिद्ध करना है टू सेक ए। तो ये है एल एच एस और ये है R H S, left hand side और आर एच, आर एच एस मतलब राइट हैंड साइड। तो हम एल एच एस को लेकर चलेंगे, तो एल एच एस यहाँ पर लिखते हैं, तो L H S, L H S, तो एल एच एस लिखते हैं। हमने एल एच एस ले लिए कोस ए बटे one plus sine A plus one plus sine A बटे कोस ए। तो अब देखिए ये जो है एक भिन्न के रूप में है, अंश है और हर है, अंश और हर है, तो ये है भिन्न का जोड़ बन रहा है, ठीक है। प्लस और माइनस का चिन्ह है तो हमेशा इसे हम एलसीएम लेकर ही सोल्व करेंगे। तो यहाँ पर प्लस है तो अब इनका लेंगे हम एलसीएम, तो वन प्लस साइन ए और कोस ए का एलसीएम क्या आएगा, वन प्लस साइन ए और कोस ए का एलसीएम आएगा वही, मतलब जो है वन प्लस साइन ए और कोस ए, ठीक ना, यही आएगा इसका एलसीएम। और अब ये वन प्लस साइन ए से one plus sine A cancel हो जाएगा तो क्या बचेगा, कोस ए। तो कोस ए का गुणा हम इस कोस ए में करेंगे तो क्या हो जाएगा, कोस स्क्वायर ए, फिर प्लस लगाएंगे, फिर कोस ए से कोस ए कैंसिल हो जाएगा तो वन प्लस साइन ए और वन प्लस साइन ए का गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर, क्योंकि गुणा हो रहा है और बीच में बटे। तो अब हमें जो सिद्ध करना है उसके बटे में कुछ नहीं है, मतलब टू से के सिद्ध करना है, बटे में तो कुछ नहीं है। तो अब जो हमारे पास है बटे में ये वन प्लस साइन और कोस है, इसे हमें छेड़ना ही नहीं है, इसे इसी तरह लिखते जाना है जब तक ये कटने की स्थिति में ऊपर वाला नहीं आ जाए। तो इसे आप छेड़ना नहीं है, इसे ऐसे ही लिखते चलेंगे हम। तो अब लिख देंगे हम इस तरह से, क्योंकि इसे अब ऐसे ही लिखते चलेंगे हम, अब सोल्व सिर्फ ऊपर से होगा। तो कोस स्क्वायर ए लिखेंगे, कोस स्क्वायर ए और प्लस लगा देंगे, और यहाँ देखिए वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर मतलब ए प्लस बी का होल स्क्वायर सूत्र बन गया। यहाँ पर वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर कैसा सूत्र बन जाएगा, इस तरह से ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B. तो ए है एक और बी है साइन ए, तो इस तरह से हम लिख देंगे A square plus B square plus two A B इसको। तो मतलब ए स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर, तो एक का स्क्वायर एक ही होता है तो एक ही रहने दो, फिर प्लस है बी का स्क्वायर मतलब साइन ए का स्क्वायर, तो यहाँ पर लिखेंगे हम साइन ए का स्क्वायर और प्लस टू ए बी, तो लिखेंगे टू और ए मतलब एक और बी मतलब साइन है, तो यहाँ पर लिख देंगे साइन ए। समझ में आया? अब इसे आगे सोल्व करेंगे। जैसे मैंने बताया कि नीचे वाली स्टेप को वैसे ही लिखते चलना है, तो मैंने लिख दिया है। अब ऊपर देखिए कोस स्क्वायर है plus one plus sine square है प्लस दो गुणा एक गुणा साइन है, तो ये साइन स्क्वायर है और कोस स्क्वायर है, तो ये प्लस का साइन स्क्वायर है, तो इसे मैं यहाँ पर आगे लिख सकता हूँ इस तरह से। क्योंकि ये प्लस का है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि आगे लिख रहे हैं कि पीछे लिख रहे हैं। तो साइन स्क्वायर को मैं आगे लिख दूंगा, फिर लिखूंगा ये भी प्लस कोस स्क्वायर है, तो यहाँ पर प्लस लगा के कोस स्क्वायर है इस तरह से लिख दूंगा। क्यों लिखा है? क्योंकि साइन स्क्वायर है प्लस कोस स्क्वायर है एक सर्वसमिका है त्रिकोणमिति की। फिर यहाँ पर देखिए प्लस ये एक है, साइन स्क्वायर को तो इधर भेज दिया, फिर प्लस है, दो का गुणा एक में करेंगे दो एकम दो, और दो का गुणा करेंगे साइन ए में तो दो साइन ए। समझ में आया? अब इसे देखिए आगे, ये नीचे मैंने लिख दिया। मैं ऐसा इसलिए लिख रहा हूँ कि वीडियो ज्यादा लंबी नहीं हो जाए, ठीक है ना। तो sine square A plus cos square है त्रिकोणमिति की सर्वसमिका होती है। Sine square theta plus cos square theta is equal to one, मतलब sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है एक। तो यहाँ पर बन गया है ये सर्वसमिका, sine square A plus cos square है, मतलब थीटा और ए एंगल है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो sine square theta plus cos square theta बराबर एक, तो यहाँ पर हम लिख देंगे इनकी जगह पर एक, तो इसकी जगह पर मैं यहाँ पर लिखता हूँ एक, फिर ये प्लस है, फिर एक आ जाएगा, फिर टू प्लस लगा के टू साइन ए, ठीक ना, समझ में आया? आप देखिए, उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको किसी को दिक्कत नहीं आई होगी। तो अब इसे मैं इधर सोल्व करने वाला हूँ, क्योंकि मैं नीचे करूँगा तो आपको ये स्टेप नहीं दिखेगी, तो आपको ठीक तरीके से समझ नहीं आएगा। आप एग्जाम में नीचे ही करना, ठीक, साइड से मत करना। तो और मैं इसको लिख लेता हूँ, जैसे मैंने आपको बताया कि इसे तो इसी तरह लिखते चलना है, तो मैंने एक बार और लिख दिया है। अब यहाँ पर देखिए one plus one plus two sine है, तो एक और एक को जोड़ेंगे तो हो जाएगा दो प्लस फिर दो साइन ए, इस तरह से है। अब और आगे लिखते हैं, तो फिर मैंने लिख लिया इसे, तो यहाँ ऊपर देखिए दो धन दो साइन है, तो दो और दो कॉमन है, तो इसे हम ले लेंगे उभयनिष्ठ कॉमन, तो दो और दो में से एक दो को मतलब दो को ले लेंगे हम कॉमन, फिर लगाएंगे इस तरह से ब्रैकेट, और यहाँ से दो गया तो क्या बचा, कुछ नहीं, मतलब कुछ नहीं बचा, मतलब एक बचा है, तो यहाँ पर लिख देंगे हम एक, फिर ये लगाएंगे प्लस, और ये दो यहाँ पर आ गया बाहर कॉमन, तो यहाँ पर सिर्फ बचा है साइन है, तो यहाँ पर लिख देंगे हम साइन है।
ठीक ना, समझ में आया। अब उभयनिष्ठ हो गया दो, तो वन प्लस साइन ए अंदर बचा है, तो अब ये वन प्लस साइन ए और ये वन प्लस साइन ए हो गया कैंसिल, कट गया, तो बचा क्या है, अब यहाँ पर बचा है दो और ये कैंसिल हो गया तो बचा है यहाँ पर एक, तो गुणा में कोष्टक का मतलब गुणा होता है, तो यहाँ पर हम गुणा का चिन्ह लगा के इस तरह से एक बटे कोस ए लिख देंगे। और एक तो ये दो के बटे में भी बचा है, मतलब बटे में एक का कोई मतलब नहीं होता है, इसलिए इस तरह लिखा है कि दो गुणा एक बटे कोस ए। तो अब देखिए एक बटे कोस ए क्या होता है, यहाँ पर पहले तो दो लिखेंगे और एक बटे कोस ए होता है सेक ए। त्रिकोणमिति सर्वसमिका से एक बटे कोस थीटा का मान होता है सेक थीटा, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एक बटे कोस ए का, कोस ए की जगह पर लिख देंगे सेक थीटा, और यही हमें सिद्ध करना था। सेक थीटा मतलब सेक ए, ए एंगल है और थीटा भी एंगल है, आपको मैं फिर बता दूं थीटा और ए से कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप ध्यान रखना। ये तो देखिए ये हो गया आर एच एस हमारा सिद्ध, तो यहाँ पर लिखेंगे हम आर एच एस सिद्ध। तो इसी तरह आप एग्जाम में कर देना, आपको पूरे 5 नंबर मिलेंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझाने का प्रयास किया है, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं हो जाए इसलिए मैंने शॉर्ट में आपको जल्दी जल्दी बताया है। तो वीडियो को जरूर लाइक करके जाना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, थैंक यू।